परान बहुत ज्यादा खूस है और परिंद में बहुत ज्यादा खूस है, आला कि बाइक लाकर करके हम लोग जो है इसको भी राइट पे नहीं कि और इन लोगो को बिठाए बने तो फिलाल यह बाइक पोच्छा रहा है तो अभी हम बच्छे लोग को लेगा के राइट पे न में जा रहे हैं और माइक टेश्ट भी कर लेंगे मेरा एक्शन केमरा का और फिर देखते हैं इस बाइक का क्या एक्सप्रियंस रहता है गोप्रो के साथ कहां जाएगी इस अलाम करी है चलो तो चाबी लिए गाड़ी का लो इसको डिक्की में रख दो तो गाज यहाँ पर हमन बॉक्स लगाएंगे जो समाल ले जाने के लिए बहुत असान होगा और नेफाल रैट के लिए टो बोक्स बहुत जरूरी है और हैंडिल के लिए हमने एक ओनलाइन मंगाया है जिफियस से देखने के लिए मोबाइल मांड करने के लिए जो भी वह भी काफी अच्छा है सात सब्सक्राइब मुझे तो गोप्रो में बाइक के लुक कैसा लगा फेंड्स आप मुझे कमेंट्स ने जरूर बताए और यहां फर आप देख पा रहे हैं मेरे शौप सामने है और अभी हम लोंग राइट पर नहीं जाएंगे चुकि यह बच्छे लोगा हाथ में हैं अभी हम सोट ड्राइब पर निकले हुए है तो अभी कोई डी साइट नहीं हुआ कि हमको जाना का है फिलाल अभी हम जा रहे हैं आकास के घर और आकास से हम पता करेंगे कि आकास के ट numa गूंट के तरह कोई कि जोने है क्या तो वहां पर फिर अकास को लेकर के हम जो है चलेंगे और अकास बकात बता रहा था कि वहां पर जो है कोई भूम ने कि जगा है कोई ब्रीज छे है और जंगल सा सीन है, तो उसी जगह पर हम अभी चल रहें तो हमको भीरभार वाला एरिया में ही घुशना पड़ेगा चुकि भीरभार वाला एरिया से ही जब हम गुजरेंगे तो साथ मुझे प्रैक्टिस होगा और अभी फिलाल हम मार्केट हो करके जाएंगे और इधर वीरभार वाला एरिया हला कि आज संडे है तो आज संडे को ज्यादा वीरभार नहीं होगा लेकिन फिर भी हम कोशिस करेंगे कि हमको 500 किलोमेटर चलाना है और टॉन में ही चलाना है इस बाइक को चूकि 500 किलोमेटर चलाना होगा और एस का पहला सर्विसिंग कप्लेट होगा और पहला सर्विसिंग जब तक कंप्लेट नहीं कर लेते हैं तो हम इसको टूर में लेकर नहीं जा सकते जो कि हमारे नेपाल ट्रीप का जो टूर होता है वो लगबग 2000 किलोमेटर के होगा और ऐसे में जो है बाइक धुहां मार देगी या फिर कुछ और प्रॉब्लम आ सकता है इसलिए एक सर्विसिंग कराना बहुत ज़रूरी इस रास्ते में बाइक चलाना तोड़ा टॉफ है और फर्स टाइम है मेरा ये बाइक का सो एक्सपेरियंस उत्ता चल नहीं है फिर भी हम कोशिश कर रहे हैं और आज का ब्लॉग में हम से भी अपने बच्ची लोग को लाए है और फ़रीन के अम्मी को नहीं लाए है अब प्धिन को भी लाना चाहिए था ब्लॉग में और उनको भी इुश्ट बाइक में तुट कराना चाहिए था लेकिन नहीं ला पाए क्यों वर्ट कर रहे थी और अब फिलाल हम चलते हैं हाकास के गार आकास के गार इसी रोड में है आने वाला है और फिर उससे हम बात कर पूछते हैं, यहां पर कोई दिखे हैं या फिर हो इक और पर फिर रहा कोरा है अकाथ है क्या अकाथ है अरे जरुन में ऐना है फूल है और अकाथ में भी ली आधो है तेहेकाथ है को है नए असमिझान को्तुके नहीं है तो मुझेश को यहां सबसद्वा है हो द刃 कैंग नाय कर से अदीन कर साम व मुं अदया पहाग घ्या कर दोन है presना लगषा लगषा लिशिया आप जिल्ड़ू पर नहां पर रोटे ज़रा को तो हो जाता है क्या तो युझी जब देख पारे है देडिया ग्लीजर अलगि अब है अब अपर पानी नाथी आप्टेपरे वहां अपर नाथी है लेकिन वीज खुड़ा बड़ा है कि और शिलरी यह लोग देखें हम लोग इसको मेरे लूपा सामन दोभा बोलते हैं तो यह दोभा करना जा रहा है और फरान फरीन से भी हापए इसको करते हैं और अगास लेकर कि आया हला कि अभी धूप है तो मज़ा नहीं आ रहा है धूप नहीं रहता थोड़ा सा स्चाव बनोटा तो डिकेदा लग्ता वाल कना जारा का बेच्छा जग झाल का बेच्छा मुड्नार माण माईटा जारा के लग्ता का वाल हुआ लग्ता वाल कि य projectionsा Take Evaluation Update कुल रोख यह काफि अच्छ नहों जा रहा है यहां पर देखा यहां पर जाया हुआ है कि सदे चलेगे देखिए बहुत ही अच्छा लगे आपको देखने में आज स्वाइए और यहां पर भी आप लोग और फिकनी को गरा मना करते हैं और यहां पर थोटा था तलाव है लुकितर पयाँ राग साधर का कि आड़ कुछ होग से नहेटर देटर भाग स्वार शेया है अजग जाती है ही करा में आ कर सांड को रेका हम डैका हम अगा है कि दूप में क्या करें गाइज आज का फर्स्ट ब्लोग मेरा आपको कैसा लगा याप मुझे कमेंट्स में जरूर बताया और यहां तक ब्लोग देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद तो नेक्स ब्लोग इससे भी अच्छा आने वाला चुकि यह फर्स्ट एक्सप्रियंस था मेरा यह बाइक के साथ और गोप्रो के साथ और गोप्र तो मिलता है फिर नेक्स ब्लोग में तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए जय हिन जय भारत कर दो एक्सा बैक्स ब्लोग में तेक्स ब्रहां साथ कि यह बाइक्स